हेलो स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है आप लोगों के? उम्मीद करता हूँ सब बढ़िया होंगे और मज़े कर रहे होंगे। तो आज हम लोग करने वाले हैं क्लास टेंथ मैथमेटिक्स का द वेरी फर्स्ट लेक्चर, ठीक है। सो चैप्टर का नाम जैसा आप देख रहे होंगे real numbers, एक्सरसाइज 1.1 का इंट्रोडक्शन आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो जो लोग मेरे से आज तक पढ़ते आए हैं उनको पता ही है कि हम लोग हर एक्सरसाइज में बेसिकली दो लेक्चर करते हैं। बेसिकली एक लेक्चर होता है इंट्रोडक्शन लेक्चर, जिसके अंदर हम लोग क्या पढ़ लेते हैं भैया, उस एक्सरसाइज के सारे के सारे कॉन्सेप्ट्स पढ़ लेते हैं और उनको हम लोग एग्जाम्पल्स में अप्लाई करना भी आपको सिखा देते हैं ना। सो, एक बार किसी बच्चे ने इंट्रोडक्शन देख लिया, फिर उसके लिए तो एक्सरसाइज तो हलवा है, ठीक है। फिर वो क्या कर लेता है, एक्सरसाइज के क्वेश्चंस को बहुत आराम से सॉल्व कर लेता है। तो ये भी हम ही कराते हैं ना। सो, पहले हम इंट्रोडक्शन कराते हैं, फिर हम लोग क्या कराते हैं, बच्चों को एक्सरसाइज के क्वेश्चंस सॉल्व कराते हैं। सो, यानी कि introduction lecture and question solving lecture, दो लेक्चर हम लोग करते हैं। तो आज हम लोग करने वाले हैं एक्सरसाइज 1.1 का इंट्रोडक्शन लेक्चर। तो आज पढ़ेंगे 1.1 के सभी कॉन्सेप्ट्स पढ़ेंगे, क्या है Euclid's division lemma, Euclid's division algorithm, ये सब चीज़ें पढ़ेंगे, ठीक है। तो क्लास टेंथ में आप आ गए हो, सबसे पहले तो मैं आपका वेलकम करना चाहूँगा। बहुत सारी बातें आपके दिमाग में होंगी, बहुत सारी बातें आप मेरे से करना चाह भी रहे होंगे, है ना। सो क्लास टेंथ में जब एक बच्चा आ जाता है ना, तो सब लोग उसका हवा बना देते हैं ना, घर वाले अरे टेंथ में आ गया है, मोहल्ले वाले अरे टेंथ में आ गया है, स्कूल वाले, यूट्यूब वाले, सब लोग class tenth class tenth class tenth. कुछ नहीं है भाई, कुछ नहीं है, आसान है, <laughs> समझ रहे हो। टी फॉर टेंथ, टी फॉर टुच्चा, ठीक है ना। कुछ नहीं है, टुच्ची क्लास है, कुछ नहीं है, सब आसान है। देखो आसान और भारी का लेना देना किस चीज़ से, मैं बताता हूँ आपको। अगर आप डेडिकेशन से और फोकस से कोई चीज़ ध्यान से पढ़ते हैं तो वो चीज़ आपके लिए हमेशा आसान रहेगी। इसके अलावा अगर आप कोई चीज़ हवा में उड़ती फिरती आप सुन लो तो वो तो आपको वैसे भी टफ लगेगी, ठीक है। सो इसलिए हमको अपने फोकस से, डेडिकेशन से रेगुलर होकर पढ़ना है। कुछ नहीं है टेंथ क्लास, जैसे आपने नाइन्थ क्लास में पढ़ा, पेपर दिए, पास हो गए, वैसे आप लोग क्लास टेंथ में पढ़ोगे, पेपर दोगे और बड़े अच्छे नंबर से पास हो जाओगे। रेगुलर पढ़ोगे, है ना, हर एक बात को फॉलो करोगे जो मैं बता रहा हूं, तो आप आराम से 95% प्लस स्कोर कर सकते हो, इवन 100 आउट ऑफ 100 मार्क्स भी ला सकते हो। ऐसा आपके सीनियर स्टूडेंट्स भी लेके आए हैं 100 out of 100, that's why I am saying to you. तो इसलिए बहुत कोई रॉकेट साइंस नहीं है 100 आउट ऑफ 100 लाना भी, ठीक है। सो आप लोग हर चीज़ को बहुत ही ध्यान से समझेंगे, सुनेंगे, है ना। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं, एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि देखो अभी शुरुआत है इसलिए मैं ये चीज़ बता रहा हूँ। अगर मैथमेटिक्स में, खासकर मैथमेटिक्स की बात कर रहा हूँ, अगर मैथमेटिक्स में अगर आपको कुछ अच्छा करना है, ठीक है, बढ़िया मार्क्स लाने हैं, तो एक तो दो आदतें अपने अंदर से छोड़ दो। पहली चीज़ कि एक तो सॉल्यूशन को झटपट सॉल्यूशन देखना। एक बच्चों की, कुछ बच्चों की आदत होती है झटपट सॉल्यूशन देखना, क्वेश्चन देखा नहीं कि भाई सॉल्यूशन दिखा दो, झटपट सॉल्यूशन ना देखें, आराम से उस क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करें, कम से कम पाँच मिनट, ठीक है ना, कम से कम पाँच मिनट आप क्वेश्चन को आराम तक आराम से सॉल्व करें, है ना। उसके बाद अगर नहीं होता तो आप सॉल्यूशन देख सकते हैं। दूसरा, अगर कोई चीज आपको समझ में नहीं आ रही है तो स्किप ना करें, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको बता दूं कि इस चैप्टर का नाम है Real Numbers, इस चैप्टर का नाम है Real Numbers, और Real Numbers मैं गारंटी से कह सकता हूं कि इस पर्टिकुलर लेक्चर को देखने वाले सत्तर परसेंट लोग जो हैं वो Real Numbers को ढंग से नहीं जानते होंगे, लेकिन वो क्या कर देंगे, वो स्किप कर देंगे कि चलो भाई आगे पढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास समय नहीं है, है ना। उनको तो सीधा टू द पॉइंट बात करनी है कि जिससे कि बस किसी तरीके से एग्जाम में, स्कूल में जो टेस्ट हो उसमें नंबर आ जाए, बस पास हो जाऊं बस, है ना। लेकिन ऐसा नहीं है, आप अगर स्किप करोगे ना तो कभी भी चीज़ों में परफेक्शन गेन नहीं कर पाओगे, ठीक है ना। तो स्किप नहीं करना है। इसके अलावा साल भर मैं आपसे बातें करता रहूंगा, कौन सी किताब करनी है, R D R S, N C R T exemplar, P V S year question, sample paper, ये सब बातें साल भर चलती रहेंगी, है ना। तो अभी तो फिलहाल एक्सरसाइज 1.1 का इंट्रोडक्शन स्टार्ट कर देते हैं। सो क्लास टेंथ में एक्सरसाइज 1.1 में बेसिकली हम लोगों को बहुत ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना है, दो ही टॉपिक हैं। एक तो है यूक्लिड्स डिवीजन लेमा, ठीक है ना, बड़े टुच्चे टुच्चे टॉपिक हैं, मैं आपको अभी बता दूंगा, थोड़ी देर में आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। यूक्लिड्स डिवीजन लेमा, एंड फिर हम लोग यूक्लिड्स डिवीजन लेमा से क्या करते हैं, यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम डेवलप करते हैं। और इस एल्गोरिदम, एल्गोरिदम होता है प्रोसेस, है ना, process, steps, set of steps, ठीक है ना, process, procedure. So Euclid's division algorithm to find out HCF between two positive numbers, to find out HCF, ठीक है, ओके। तो ये पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपसे उम्मीद करता हूं कि आपको Real Numbers की कुंडली का पता होगा, Real Numbers की कुंडली का पता होगा, ये मैं आपसे उम्मीद कर रहा हूं। Real Numbers की कुंडली का मतलब आपको इंटीजर्स के बारे में पता होना चाहिए, आपको रैशनल नंबर के बारे में पता होना चाहिए, आपको इररैशनल नंबर के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है ना। मोटा मोटा ये सब बातें तो आपको पता ही रहे, ठीक है। आपको, अ, होल नंबर नेचुरल नंबर्स के बारे में पता रहे, ठीक है ना, होल नंबर नेचुरल नंबर्स के बारे में पता रहे। बहुत अच्छा होगा, बहुत अच्छा होगा कि आपको प्राइम फैक्ट, प्राइम नंबर्स के बारे में पता रहे, है ना, और कंपोजिट नंबर के बारे में भी आपको पता रहे। आप कहोगे कि सर ऐसा क्या पता करना, बेटा मैं आपको बता दूं कि पूरे चैप्टर Real Numbers में ये वर्ड मैं बार-बार यूज करता रहूंगा, ये सभी के सभी वर्ड मैं बार-बार क्या करता रहूंगा, यूज करता रहूंगा, तो फिर आपको दिक्कत होगी कि यार अरे यार इंटीजर क्या होता था सर हम भूल गए, अरे सर रैशनल क्या होता था, इरेशनल क्या होता था, होल नंबर क्या होता था, नेचुरल नंबर क्या होता था, प्राइम नंबर क्या होता था, कंपोजिट नंबर क्या होता था, हम भूल गए। तो इसीलिए कोई बच्चा अगर इन सब चीजों को भूल गया हो तो अपनी जिंदगी के कीमती समय से, है ना, वो मात्र 30 मिनट निकालेगा। कितने? 30 मिनट निकालेगा। और डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है एक्सरसाइज 1.1 Introduction, of class ninth maths NCERT. Class ninth का पहला ही लेक्चर है जिसके अंदर हमने Real Numbers की कुंडली लिख दी है, ठीक है ना। सो एक्सरसाइज, uh, 1.1 introduction of class ninth maths, number system chapter है, chapter 1 नंबर सिस्टम। उसके अंदर मैंने पहली एक्सरसाइज के इंट्रोडक्शन में ही, पहली एक्सरसाइज के इंट्रोडक्शन में ही पहले के तीस मिनट, तीस पैंतीस मिनट मैंने इसी बात का जिक्र किया है, और ऐसा जिक्र किया है कि आप जिंदगी में भी कभी भी ये सब चीजें नहीं भूलोगे, ठीक है ना। So chapter 1 number system, class ninth maths, exercise 1.1 का इंट्रोडक्शन जरूर देखें, जरूर देखें, ठीक है। चलो जी बच्चों, तो अब हम लोग बात करते हैं यूक्लिड्स डिवीजन लेमा क्या होता है। यूक्लिड्स डिवीजन लेमा क्या होता है भैया? यूक्लिड्स डिवीजन लेमा चेक करते हैं इसको। तो यूक्लिड्स डिवीजन क्या है? देखो, डिवीजन सब बच्चों को आता होगा, डिवीजन हर बच्चे को आता होगा। अगर मैं 15 को डिवाइड करूँ 2 से, तो 2 6 जा 12, 2 7 जा 14 एंड दिस इज 1। सभी बच्चों को यह पता होना चाहिए कि इसको बोलते हैं हम लोग डिवाइजर, इसको बोलते हैं हम लोग डिविडेंड, इसको बोलते हैं हम लोग क्वोशेंट, क्वोशेंट, इसको बोलते हैं हम लोग रिमाइंडर। और ये बच्चा बच्चा जानता है कि डिविडेंड बराबर divisor into quotient into quotient plus remainder होता है। नहीं यकीन है? नहीं है क्या यकीन? <laughs> तुम्हें कभी यकीन नहीं होगा। अरे डिविडेंड देखो ना, 15 को आप क्या लिख सकते हो? डिवाइजर कितना है 2, इंटू क्वोशेंट कितना है 7, प्लस रिमाइंडर कितना है 1। हो गया यकीन? हो गया यकीन? अब किसी को भाई बोर्ड मास ही लगाना ना आता हो तो मेरी गलती नहीं है फिर। <laughs> ठीक है। नाउ रिमाइंडर की एक खासियत होती है। रिमाइंडर, रिमाइंडर है ना, रिमाइंडर भी बोल देते हैं ना बहुत सारे लोग, लेकिन ऐसा नहीं होता, रिमाइंडर नहीं होता वो, ठीक है। रिमाइंडर की एक खासियत होती है। क्या खासियत होती है? कि जो आपका रिमाइंडर होता है, ये आपका जो रिमाइंडर होता है वो हमेशा या तो जीरो आ जाएगा या जीरो से बड़ा होगा, लेकिन, लेकिन डिवाइजर से हमेशा छोटा होगा। ये बात कटु सत्य है, ये बात कटु सत्य है, ये बात कटु सत्य है, ठीक है, वेरी गुड। नाउ तो यूक्लिड्स डिवीजन क्या कहते हैं भैया, ये ये कहते हैं कि for any, for any two positive integers A and B, तो ध्यान रखेंगे ये यूक्लिड्स डिवीजन कहां पे लगा रहे हैं आप, दो पॉजिटिव इंटीजर्स पे लगा रहे हैं, है ना, यानी कि दो नेचुरल नंबर्स पे लगा रहे हैं। For any two positive integers A and B, है ना, there exist, there exist unique Q and R, यानी कि Q and R such that, such that A is equals to BQ plus R, where R will be greater than or equal to 0 and less than B, है ना, less than divisor. बताओ ये बॉलीवुड वाली कबीर सिंह और ये साउथ इंडिया वाली कबीर सिंह है कि नहीं है? <clears throat> अरे ये की तो बात कही है उसने, चेक कर लो ना, अरे चेक कर लो भाई, तुम्हें दो पॉजिटिव इंटीजर दे दिए गए ए और बी, ठीक है, दो पॉजिटिव इंटीजर ए और बी दे दिए गए। जिस दिन तुम बी से ए को डिवाइड करोगे कुछ क्वोशंट आएगा और यहां पे कुछ रिमाइंडर बचेगा। चेक कर लो, चेक कर लो, वही चीज उसने बोली है कि भाई दो पॉजिटिव इंटीजर्स के लिए आपका यूनिक क्वोशंट आएगा और एक रिमाइंडर आएगा। रिमाइंडर जो है वो जीरो या जीरो से बड़ा होगा और डिवाइजर से छोटा होगा। वही तो बात कह रहे हैं यार चचा, देखो ना, कोई अलग बात कही उसने, कुछ भी अलग बात तो नहीं कही। वही बात कह रहे हैं कि नहीं कह रहे हैं, वही बात कह रहे हैं कि नहीं कह रहे हैं, जल्दी चेक करो। हम्म, वही बात कह रहे हैं, कोई अलग बात तो नहीं कही, है ना, है ना भाई। ये, ये क्वेश्चन क्यों आई, क्योंकि हमने बेसिकली क्या करा, ए को बी से डिवाइड कर दिया, तो ये डिविडेंड है, ये डिवाइजर है, ये क्वोशंट है, अब कुछ रिमाइंडर बचा होगा, ठीक है। यही यूक्लिड्स डिवीजन लेमा है, यही यूक्लिड्स डिवीजन लेमा है, यही यूक्लिड्स डिवीजन लेमा है। चेक कर लो। कहने लगा चलो सर ये तो बात आपने पहले बता दी, ठीक है, मेरे को ये समझ में नहीं आया कि इन्होंने बोला कि there exist unique Q and R, इस बात का क्या मतलब है? यूनिक का मतलब ये है बेटा कि 15 को 2 से अगर हम डिवाइड करें तो आप करो, मैं करूं, आपके चाचा करें, हिंदुस्तान में करें, अमेरिका में करें, जहां भी करेंगे क्वेश्चन सबका सेम आएगा, यूनिक क्वेश्चन, क्वेश्चन सबका सेम आएगा और रिमाइंडर सबका सेम आएगा। तो कह रहा कि भाई यूनिक है ये, ये जो क्वेश्चन आ रहा है वो यूनिक है, सबका यही आता है और रिमाइंडर जो आता है वो सबका यही आता है, ठीक है। यूक्लिड्स डिवीजन लेमा आपको समझ में आ गया, कुछ है ही नहीं जब इसमें तो क्या समझाएंगे, अरे कुछ है ही नहीं इसमें तो क्या समझाएंगे, ठीक है। तो ये यूक्लिड्स डिवीजन उन्होंने समझाया क्यों, यूक्लिड्स डिवीजन उन्होंने समझाया क्यों? एक्चुअली यूक्लिड्स डिवीजन लेमा से हम लोग यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम को पढ़ने वाले हैं। अब ये यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम क्या है, बड़े बड़े नाम आ रहे हैं, लेमा एल्गोरिदम। एल्गोरिदम होता है बेसिकली प्रोसेस। तो यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम से हम लोग क्या करने वाले हैं, एचसीएफ ऑफ टू नंबर्स निकालने वाले हैं। आज तक हमने एचसीएफ कैसे निकाला है, फैक्टराइजेशन करके, हैं, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकाल लेते थे, हैं, एचसीएफ ऐसे निकाला है। तो वो कह रहे हैं कि अब जो है एचसीएफ निकालने का तरीका बदलो, यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम से एचसीएफ निकालो। तो यही है और कुछ है ही नहीं, ठीक है। बोर्ड में भी क्वेश्चन आ जाता है, टुच्चा सा क्वेश्चन। तो देखें क्या यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम क्या है। तो यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम अगर हम देखेंगे तो मैं थ्योरी से ज्यादा विश्वास करता हूं कि हम सीधा एक क्वेश्चन करें, हम सीधा एक क्वेश्चन करें यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम पे, हम सीधा एक क्वेश्चन करें, है ना। तो कह रहा है use Euclid's algorithm to find HCF of 4052 and 125765। तो यानी कि दो नंबर का, ये जो दो नंबर हैं इन दोनों का हमें हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालना है यूजिंग यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम, ठीक है। तो एक क्वेश्चन के माध्यम से यही पूरा का पूरा यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम आपको समझ में आ जाएगा। इतना टुच्चा है कि एक बार समझोगे हर बच्चा कर सकता है, हर बच्चा कर सकता है, हर बच्चा कर सकता है यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिदम। अब इसमें करते कैसे हैं, बस ये ध्यान रखना कि डिविडेंड इज इक्वल टू, देखो dividend is equal to divisor into quotient plus plus remainder होता है, ठीक है। ये बात सभी को याद रहनी चाहिए, ये बात सभी बच्चों को याद रहनी चाहिए, ठीक है ना। Where remainder is always greater than और equal to zero and less than divisor. ये दोनों बातें बच्चा बच्चा जानना चाहिए, बच्चा बच्चा जानना चाहिए। नाउ <clears throat> अब ये जो दो नंबर दिए हुए हैं इनका एचसीएफ निकालते हैं। देखो अलग ही तरीका है, निकालते हैं। 12576 इसको अगर मैं 4052 से डिवाइड कर दूंगा तो क्या होगा भैया, ये लगभग 4000 है, ये 12000 है, तो तीन टाइम्स चला दूं, तो तीन दूनी छः, तीन पंजे पंद्रह का पाँच का हासिल को एक, तीन चौक बारह, यानी कि छः में से छः गया जीरो, सात में से पाँच गया दो, पाँच में से एक गया चार। यानी कि, यानी कि क्या मैं लिख सकता हूं 12576 को 4052 इंटू थ्री प्लस चार सौ बीस। अरे dividend equal to divisor into quotient plus remainder लिख सकता हूं। अच्छा, अब बात फीलिंग बाद में, फीलिंग बाद में, प्रोसेस को समझो। अब क्या करना है आपको, आपका रिमाइंडर जीरो नहीं आया, आया तो नहीं, बस अब आपको रिमाइंडर जीरो लाने के चक्कर में पड़ना है, और चक्कर में नहीं पड़ना किसी। रिमाइंडर जब तक जीरो ना आ जाए तब तक आपको ये प्रोसेस रिपीट करना है, ये डिवीजन का प्रोसेस रिपीट करना है। लेकिन जब डिवीजन का प्रोसेस रिपीट करोगे तो नया डिविडेंड और नया डिवाइजर चाहिए भाई, नए दो नंबर चाहिए ना डिवीजन करने के लिए, पुराने नंबर्स के साथ क्या क्या करोगे, बार बार यही क्वेश्चन आती रहेगी। तो नए दो नंबर क्या है, नए दो नंबर हैं आपका ये और ये, और हम फिर से डिवीजन करते हैं और तब तक डिवीजन करते रहेंगे जब तक हमें रिमाइंडर में जीरो ना मिल जाए, जीरो ना मिल जाए। ठीक है भाई, तो ये हमारा नया <clears throat> डिविडेंड है, ये हमारा नया डिवाइजर है। चलो जी स्टूडेंट्स ध्यान से देखेंगे, ये 400 है, ये 420 है, चार सौ बावन, चार हजार बावन है, तो 9 टाइम्स चल सकता है। मैं देखता हूँ नौ जीरो जीरो, नौ दूनी अट्ठारह का आठ का एक, नौ चौक छत्तीस और एक सैंतीस, बिल्कुल चल गया। दो पंद्रह में से आठ गए सात, नौ में सात गए दो, दो सौ बहत्तर। यानी कि अब मैं क्या लिख रहा हूं, चार हजार बावन बराबर चार हजार बावन बराबर चार सौ बीस गुना नौ प्लस दो सौ बहत्तर। अब भी रिमाइंडर जीरो नहीं आया, रिमाइंडर बहुत ही ढीठा है, नहीं आ रहा है जीरो। चलो जी, तो डिवीजन प्रोसेस फिर से रिपीट करेंगे बेटा, फिर से रिपीट करेंगे डिवीजन का प्रोसेस। अब नया डिविडेंड ये और नया डिवाइजर ये, यानी कि 272 से डिवाइड करेंगे 420 को, एक ही बार चल पाएगा। 10 में से 2 गया 8, 11 में से 7 गया 4, 3 में से 2 गया 1, 148। यानी कि 420 बराबर 272 गुना 1 प्लस 148।
अब भी रिमाइंडर जीरो नहीं आ रहा है, नए डिविडेंड डिवाइजर मिल गए, फिर से रिवीजन, फिर से डिवीजन रिपीट करेंगे, यानी कि 148 से डिवाइड करेंगे 272 को। चेक कर लो, चेक कर लो, चेक कर लो, ठीक है। सो दिस इज वन टाइम ही चल पाएगा भैया। ओके, सो 12 में से 8 गया 4, एंड 6 में से 4 गया 2, एंड 2 में से 1 गया 1, ठीक है जी। ओके भैया, नाउ <clears throat> अब क्या लिख सकता हूं मैं, 272 इज इक्वल्स टू 148 गुना 1 प्लस 124। नया डिविडेंड ये, नया डिवाइजर ये, क्योंकि रिमाइंडर जीरो नहीं आ रहा है। आएगा कि नहीं आएगा? अरे आएगा, टेंशन क्यों ले रहे हो भाई, आएगा। 124 से अब हम 148 को डिवाइड करते हैं। So it is giving us 8 में से 4 गया 4, 4 में से 2 गया 2। सो यानी कि अब हमारे पास क्या आ गया है, 148 इज इक्वल्स टू 124 गुना 1 प्लस 24। चेक कर लो, चेक कर लो मेरा बेटा, चेक कर लो, चेक कर लो, चेक कर लो। नाउ अब भी रिमाइंडर जीरो नहीं आया है, अब भी रिमाइंडर जीरो नहीं आया है, यानी कि नए दो नंबर क्या मिल गए, डिविडेंड एंड डिवाइजर आपको 24, 124। So what you have to do is, uh, basically, um, what we can write भैया, what we can write, um, 5 बार चला दे क्या, 5 बार चला दे क्या, 5 चौक 20 का जीरो हासिल को 2, 5 दूनी 10 और 2 12। So this is you have got 4 as remainder. So basically what you have got 124 is equals to, uh, 24 into 5 plus 4. Now नया डिविडेंड एंड डिवाइजर ये आ गया आपके पास। सो अब के आपको आपकी इच्छा पूरी हो रही है, चार छिंग चौबीस, ओ हो हो, रिमाइंडर आ गया 0। तो इसका मतलब आप देख रहे हो एक बात कि जब तक रिमाइंडर 0 नहीं आया था, जब तक रिमाइंडर 0 नहीं आया था तब तक हमने क्या किया है, जब तक रिमाइंडर 0 नहीं आया तब तक हम डिवीजन, तब तक हम डिवीजन करते रहे, करते रहे, डिवीजन हम लोग करते रहे। तो इसका मतलब क्या हो गया बेटा, इट इज 24 इज इक्वल टू, है ना, इट इज 4 इंटू सिक्स प्लस जीरो, बस डिवीजन स्टॉप।
जिस लास्ट स्टेप में आपका डिवीजन होता है उसमें आप, अच्छा आप अगर बहुत ही ध्यान से देखो तो आपने बहुत ही ध्यान से अगर देखा हो तो आपको एक चीज समझ में आएगी। क्या क्या समझ में आएगी? आपको एक चीज समझ में आएगी कि अगर इन सभी स्टेप्स को अगर आप बहुत ही ध्यान से देखो तो बेसिकली 24 और 4 इसका एचसीएफ कितना है? 24 और 4 का एचसीएफ कितना है? 24 और 4 का एचसीएफ कितना है? 4। चेक कर लो भाई, जो आपका डिविडेंड और डिवाइजर है, लास्ट वाला डिविडेंड और डिवाइजर, लास्ट वाला डिविडेंड और डिवाइजर चेक कर लो, उसका एचसीएफ कितना है? 4 है। और यही चीज अगर आप नोटिस करना शुरू करो तो यही इस वाले डिविडेंड और इस वाले डिवाइजर का एचसीएफ होगा। देखो, नोटिस करो, नोटिस करो, नोटिस करो, नोटिस करो, यही किसका, अ, एचसीएफ होगा? इस वाले डिविडेंड और डिवाइजर का भी होगा। चेक कर लो, एचसीएफ ऑफ 148 एंड 124, यही क्या होगा? इस वाले डिविडेंड और डिवाइजर का भी एचसीएफ होगा, यानी कि एचसीएफ ऑफ 272 एंड 148। और इस वाले डिविडेंड और डिवाइजर का भी एचसीएफ यही होगा, 420, 272। और ऐसा करते करते इस वाले डिविडेंड और डिवाइजर का भी यही एचसीएफ होगा, चेक कर लो। और इस वाले डिविडेंड और डिवाइजर का भी एचसीएफ यही होगा। ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है जी। अच्छा, अब एक चीज बहुत ध्यान से समझना स्टूडेंट्स, तो हमें अल्टीमेटली क्या कहा गया था? इसका और इसका एचसीएफ निकालो, यानी कि अल्टीमेटली हमारे पास आंसर तो आ गया कि भैया एचसीएफ ऑफ 12576 एंड 4052 इज इक्वल्स टू कितना? 4। और इसके अलावा भी हमसे वो किसी भी पेयर का पूछ सकता था, हम लोग बता देते, हम लोग बता देते, हम लोग बता देते। ठीक है, अब आप कहेंगे कि सर इससे हमें क्या फायदा हुआ? बेटा इससे अगर फायदा नहीं हुआ तो जो तुम्हारी पुरानी टेक्निक है एचसीएफ निकालने की, तुम निकाल के देख लेना, 3-4 पेज तुम्हारे ऐसे ऐसे भर जाएंगे, तब जाके तुम्हारा एचसीएफ निकलेगा। यहां पे एक पेज में आपका एचसीएफ निकल गया है।
एचसीएफ निकल गया है, एक ही पेज में आपका एचसीएफ निकल गया है ना, है ना ब्यूटी, है ना ब्यूटी, है ना ब्यूटी। एक दो क्वेश्चन आप खुद से करोगे तो आपका डेफिनेटली, एक दो क्वेश्चन आप खुद से करोगे तो आपको डेफिनेटली ये अच्छे से समझ में आ जाएगा। और ऐसे NCERT के एक्सरसाइज में काफी क्वेश्चंस आपको दिए हुए हैं, तो आप उनको ट्राई करें। एक बार तो आप इसी क्वेश्चन को ही ट्राई करें अपने आप से, इसको नोट मत करें, इसको नोट मत करें, एक बार इसी क्वेश्चन को खुद से ट्राई करें। एक बार कर लोगे जिंदगी भर याद रहेगा, ठीक है। चलो जी, तो फटाफट से मैं अब नहीं कह रहा हूं कि pause the video note it down, मैं कह रहा हूं कि pause the video and solve it on your own, check कर लो। चलो जी स्टूडेंट्स, तो ये वाला क्वेश्चन देखते हैं। पहला वाला समझ में आया? क्या ही था पहले वाले में, कुछ था ही नहीं। ये भी टुच्चा क्वेश्चन है, टेंथ क्लास ही टुच्ची है यार, कुछ नहीं है उसमें, पूरे साल मजे ही करेंगे हम लोग। चलो example number two, example number two. So example number two की अगर हम बात करें तो कह रहा है show that every positive even integer is of the form 2q and that every positive odd integer is of the form 2q plus 1 where q is some integer. सच्ची दिल से, दिल पे हाथ रख के बताना कितने लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया? नहीं आया ना? हाँ? <laughs> चलो तो मैं आपको समझाता हूं कि बेसिकली क्वेश्चन क्या है। कह रहा है कि भाई पॉजिटिव इंटीजर्स आप ले लो, ठीक है, पॉजिटिव इंटीजर्स आप ले लो। कह रहा है कि पॉजिटिव इंटीजर्स ले लो। पॉजिटिव इंटीजर्स का मतलब क्या है? नेचुरल नंबर, सिंपल। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, इससे ऊपर बोर्ड की औकात नहीं है, इतने ही ले सकते हैं। अच्छा, कह रहा show that every positive even integer, तो इवन क्या है भैया? देखो जो दो या दो के मल्टीपल हो उनको इवन नंबर्स बोलते हैं ना, तो ये इवन हो गए, ये तो सबको पता है बेटा। अगर किसी को इवन ऑर्डर नहीं पता तो मेरे को बता दो, है ना। तो दो के पहाड़े में, दो के टेबल में जो आते हैं, यानी कि दो से जो मल्टीपल है या दो से डिविजिबल है। देखो एक चीज समझना, मैं कई बार बोलता हूं मल्टीपल ऑफ और कई बार बोलता हूं डिविजिबल बाय, ये दोनों एक ही बात है। कोई चीज अगर दो से डिविजिबल है तो वो दो के टेबल में भी आती है, तो इसलिए multiple of and divisible by, these are the same thing, है ना, सेम थिंग। चलो जी, तो इसको हटा दे रहा हूं मैं। हाँ, तो ये दो के जो मल्टीपल होते हैं उनको हम लोग इवन नंबर्स बोलते हैं, ठीक है। तो ऑड नंबर्स क्या है? जो दो के टेबल में नहीं आते हैं ना, या फिर दो से डिविजिबल नहीं है, सो वो ऑड नंबर्स हैं, वो ऑड नंबर्स हैं, ठीक है जी, वो ऑड नंबर्स हैं।
अच्छा, every positive even integer is of the form two Q. तो देखो every positive even integer is of the form two Q, ये हमें शो करना है। तो देखो है भी ऐसी बात, two into one, two into two, two into three, so two into four, two into five. तो ये जितने भी इवन, इवन नंबर आप देख रहे होंगे वो सबके सब कैसे हैं, two into some Q, two into some Q, two into some Q, two into some Q. मतलब क्यू, क्यू का मतलब क्या है, कोई क्यू कोई इंटीजर है, है ना, एनी इंटीजर, कोई इंटीजर है, तो two into some integer is eight. So ये जितने भी, जितने भी आपके इवन नंबर हैं वो सब क्या है, टू इंटू क्यू की फॉर्म में है, ठीक है ना। अच्छा, इसको देखोगे ऑड नंबर को तो two into one plus one, तो बेसिकली ये किस फॉर्मेट में है, two into Q plus one की फॉर्मेट में है। आप चेक कर लो, आप चेक कर लो ना, two into two plus one यानी कि टू क्यू प्लस वन की फॉर्मेट में है। तो यानी कि जितने भी ऑड नंबर हैं two into three plus one यानी कि टू क्यू प्लस वन की फॉर्मेट में है, and two into four plus one. यानी कि आपने एक चीज तो देख ली भैया कि जितने भी इवन नंबर है वो टू क्यू की फॉर्म में है और जितने भी ऑड नंबर है वो टू क्यू प्लस वन की फॉर्म में है। लेकिन ये तो सिर्फ दस हैं, उन्होंने कहा every positive even integer, every positive odd integer is of the form this. भाई पॉजिटिव इंटीजर तो इनफाइनाइट होते हैं। अब उसको बोर्ड पे कैसे सॉल्व करें, तो उसके लिए हमें थोड़ा सा स्मार्टनेस दिखानी होगी। हम बोलेंगे कि लेट ए बी दुनिया का any positive integer, A B दुनिया का एनी पॉजिटिव इंटीजर, ठीक है मेरे भाई, ओके। नाउ क्योंकि इवन ऑड को चेक करने का तरीका क्या है, दो से डिविजिबिलिटी चेक करनी है, यानी कि हमको क्या कंसीडर करना पड़ेगा, consider dividing, dividing A by two, दो से डिवाइड करके देखना पड़ेगा इवन ऑड चेक करने के लिए। सो ए से ए को जब हम दो से डिवाइड करेंगे तो पक्की बात क्या है, dividend equal to divisor into some quotient plus remainder. और रिमाइंडर की यूक्लिड्स डिवीजन लेमा क्या कहता है कि it is its value is always greater than equal to zero and less than divisor. अब आर की वैल्यू क्या होगी, जीरो या जीरो से बड़ी और दो से छोटी। तो इसका मतलब क्या है, आर की सिर्फ दो वैल्यू हो सकती हैं, जीरो या जीरो से बड़ी और दो से छोटी, यानी कि वेयर क्यू और आर भी तो इंटीजर ही होते हैं। बताया था ना यूक्लिड्स डिवीजन लेमा में कि भाई क्यू, क्वोशेंट और रिमाइंडर, डिविडेंड, डिवाइजर, ये सब इंटीजर्स ही हैं, सब इंटीजर्स, तो बिना पॉइंट वाले नंबर ही है, ठीक है। सो रिमाइंडर की दो ही वैल्यू हो सकती है। अब रिमाइंडर की क्योंकि दो ही वैल्यू हो सकती है चचा, तो इसका मतलब हमें क्या बचा, हमें यह बचा कि भैया आर की वैल्यू जब जीरो होगी तो ए किस फॉर्मेट का होगा, टू क्यू फॉर्मेट का होगा। और आर की वैल्यू जब वन होगी तो ए किस फॉर्मेट का होगा, टू क्यू प्लस वन फॉर्मेट का होगा।
यानी कि दुनिया का कोई भी, कोई भी इंटीजर, कोई भी पॉजिटिव इंटीजर या तो इस फॉर्मेट का होगा या इस फॉर्मेट का होगा। अब ध्यान से देखो, जब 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 दो का मल्टीपल है तो हम लोग इवन बोल सकते हैं, जब जब दो का मल्टीपल नहीं है तब हम लोग ऑड बोल सकते हैं। बस कर दिया हमने शो, कर दिया हमने शो कि देखो भाई जितने भी इवन इंटीजर्स थे वो सब टू क्यू की फॉर्म में है, जितने भी ऑड इंटीजर्स हैं पॉजिटिव वो टू क्यू प्लस वन की फॉर्म में है। शो कर दिया हमने, क्या दिक्कत है। वाह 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 सर, वाह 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 वाह, मजा आ गया सर। तो ये आपका बेसिक टुच्चा सा सॉल्यूशन है। भाई सुनो ना, जो दो का मल्टीपल है वो इवन नंबर है, जो दो का मल्टीपल नहीं है वो ऑड नंबर है। तो यानी कि जितने भी इवन पॉजिटिव इंटीजर्स हैं वो टू क्यू की फॉर्म में, जितने भी ऑड पॉजिटिव इंटीजर्स हैं वो टू क्यू प्लस वन की फॉर्म में। ठीक है, हो गई बात, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है, क्लियर है। ओके, आगे चलते हैं भैया, आगे चलते हैं, है ना, आगे चलते हैं, आगे चलते हैं। चलो, तो ये तो हमने आपको सिर्फ इलस्ट्रेशन बताया कि भाई ऐसे आपको सोचना है, ऐसे आपको सोचना है, ठीक है। तो आप चाहो तो ये पूरी बात भी लिख सकते हो, चाहो तो खाली उधर उधर की बात लिख सकते हो ना, ये सिर्फ इलस्ट्रेशन है, है ना। चाहो तो पूरी बात लिख सकते हो सॉल्यूशन में, चाहो तो इधर इधर की बात लिख सकते हो, ठीक है। ओके, आगे बढ़ते हैं। एग्जाम्पल नंबर थर्ड क्या कहता है, show that any positive odd integer is of the form of four q plus one और four q plus three where q is some integer. कायदे की बात है भाई। चलो जी, show that any positive odd integer, any positive odd integer is of the form four q plus one और फोर क्यू प्लस थ्री। देखो जी, मेरे को कुछ ऑड इंटीजर्स लिखने का है, one three five and seven and nine and let's say eleven, और मैं लिख के देखता हूं, इसको लिख सकता हूं मैं four into zero plus one, इसको मैं लिख सकता हूं फोर इंटू जीरो प्लस थ्री, इसको मैं लिख सकता हूं four into one plus one, four into one plus three, four into one plus four into two plus one, four into two plus three. यानी कि ये बेसिकली फोर क्यू प्लस वन की फॉर्म में है, ये फोर क्यू प्लस थ्री की फॉर्म में है, ये फोर क्यू प्लस वन की फॉर्म में है, ये फोर क्यू प्लस थ्री की फॉर्म में है। तो ये बात तो जो क्वेश्चन में वो कह रहा है ये तो हमें फील हो गया कि हाँ भाई दुनिया का कोई भी पॉजिटिव ऑड इंटीजर है वो या तो फोर क्यू प्लस वन की फॉर्म में होगा या फिर फोर क्यू प्लस थ्री की फॉर्म में होगा, ये बात तो हमें फील हो गई है।
ये बात तो हमें फील हो गई है। लेकिन वो कह रहा है कि एनी पॉजिटिव ऑड इंटीजर, यहाँ पे तो हमने चार पाँच लिखे हैं, यानी कि दुनिया में कोई भी पॉजिटिव ऑड इंटीजर के लिए हमें बेसिकली इसको सॉल्व करना है। तो हमको क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे भैया कि let, let a be any positive odd integer, a be any positive odd integer. तो क्या होगा, क्या होगा, या मैं कहता हूँ कि let a be any positive integer, मैं तो पॉजिटिव इंटीजर ही मान लेता हूँ, है ना। अच्छा, अब क्योंकि चार के मल्टीपल में चेक करना है, फोर क्यू प्लस वन या फोर क्यू प्लस आर की फॉर्मेट में चेक करना है, तो हम क्या करेंगे, चार से ही डिवाइड करेंगे। तो कंसीडर, देखो मेरे भाई, क्योंकि फोर क्यू प्लस आर की फॉर्मेट में चेक करना है तो डिवाइजर क्या है, फोर है, तो यानी कि हमें ए को क्या करना पड़ेगा, consider dividing a by four, dividing a by four, a by four. So what we will get by Euclid's division lemma, we will get a equals to 4q plus r, where remainder will be greater than or equal to 0 and less than divisor. इसका मतलब क्या है कि रिमाइंडर की वैल्यू होगी 0, 1, 2 और 3। कोई इंटीजर 0 या 0 से बड़ा, 4 से छोटा, 0, 1, 2, 3, यानी कि r की चार पॉसिबल वैल्यूज हैं। नाउ बहुत ही ध्यान से समझेंगे बेटा कि जब r की वैल्यू 0 है तो a आपका कितना हो जाएगा, फोर क्यू। जब r की वैल्यू 1 है तो a आपका कितना हो जाएगा, फोर क्यू प्लस वन। अच्छा, जब r की वैल्यू 2 है तो आपका a हो जाएगा फोर क्यू प्लस टू। जब r की वैल्यू 3 है, r की वैल्यू 3 है तो a कितना हो जाएगा आपका, फोर क्यू प्लस थ्री। नाउ बेटा बहुत ध्यान से देखना, जब r की वैल्यू 0 है तो क्या ये 2 का मल्टीपल हो गया? भाई q भी इंटीजर, 2 भी इंटीजर, तो मल्टीप्लिकेशन इंटीजर, तो 2 का मल्टीपल हो गया, ये तो इवन नंबर हो गया। अरे ये तो इवन नंबर हो गया, चेक कर लो, ये तो इवन नंबर हो गया, चेक कर लो, इवन हो गया। अच्छा, यहाँ पे भी हम लोग two into two Q plus one, अच्छा q भी integer, q into two integer plus one integer, तो टू इंटू सम इंटीजर कितना होगा, ऑलवेज इवन नंबर, तो ये भी इवन नंबर का केस हो गया। <clears throat> ठीक है, लेकिन यहाँ पे हम लोग दो कॉमन नहीं ले सकते, और जो चीज दो, मान लो अगर इसमें से दो कॉमन नहीं ले सकते तो इसका मतलब ये दो का मल्टीपल नहीं है, it's not a multiple of two, not a multiple of two.
not a multiple of 2। इसका मतलब क्या है, ये ऑड नंबर है। ऐसे हम लोग यहां पे 2 कॉमन नहीं ले सकते, चेक कर लो, 2 कॉमन नहीं ले सकते, तो इसका मतलब क्या है, ये भी it's not a multiple of 2, not a multiple of 2। और कोई चीज अगर मल्टीपल ऑफ 2 नहीं है तो इसका मतलब क्या है, वो ऑड है। तो यानी कि हमने क्या शो कर दिया कि जितने भी ऑड, ऑड पॉजिटिव इंटीजर हैं वो या तो फोर क्यू प्लस वन की फॉर्म में है या फोर क्यू प्लस थ्री की फॉर्म में है, ठीक है, यही हमने शो कर दिया। तो यहाँ पे, यहाँ पे इसको हटा दूं क्या मैं, यानी कि यहाँ पे finally what we can write कि hence we have proved, hence we have shown, लिखेंगे hence we have shown, we have shown, we have shown, क्या हमने शो किया है कि भैया जितने भी, hence we have shown that, that odd positive integers are of the form, are of the form, are of the form, are of the form 4q plus 1 और 4q plus 3। ठीक है बेटा, so this is how we have to solve. Clear है? है आसान क्वेश्चन, है टू चेक क्वेश्चन। बात तो समझ में आ गई होगी आपको बेसिक बेसिक कि भाई चल क्या रहा है, है ना सर। अब तो हम पेल देंगे, <laughs> अब तो सर हम पेल देंगे, अब आपने ऐसी बात बता दी, अब तो हम कर देंगे काम को। गुड है बेटा, ऐसे ही कॉन्फिडेंस बिल्ड करना है। चलो जी, तो last example of this particular exercise introduction is this students. तो एग्जांपल नंबर 4 करते हैं, ठीक है ना। तो पढ़िए जरा इस क्वेश्चन को आप आराम से। Okay, so a sweet seller has 420 kaju barfis and 130 badam barfis. तो 420 काजू बर्फी है एंड, uh, काजू बर्फी है एंड 130 बादाम बर्फीज है, है ना। She wants to stack them in such a way that each stack has the same number and they take up the least area of the tray. What is the number of that can be placed in each stack of this pur-, for this purpose? है ना, what is the number that can be placed in each stack for this purpose? कितने बच्चों को क्वेश्चन सच में समझ में आया? देखो, इसका, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने का दो तरीके हैं। एक तो तरीका वो जो आपके स्कूलों में सिखाते हैं, क्या कि सिंपल इसका जाके एचसीएफ ले लो, दोनों का एचसीएफ ले लो। लेकिन क्यों कर रहे हैं ऐसा ये किसी को नहीं पता, ठीक है ना, ये किसी को नहीं पता। और जिसको पता है, है ना, वो डेफिनेटली उसको वो एग्जैक्टली लर्न कर रहा है कुछ, है ना। तो बेटा अगर आपको लर्न करना है तो आप सॉल्यूशन देखें, अदरवाइज तो आप इसका यूक्लिड्स डिवीजन एल्गोरिथम से एचसीएफ निकाल दें। लेकिन क्यों निकाल रहे हैं एचसीएफ, इसके ऊपर बात करते हैं। चलो जी स्टूडेंट्स, तो देखेंगे बहुत ध्यान से। ये कोई ट्रे है, वो कह रहा है कि भाई ट्रे में आपको काजू बर्फी लगानी है। तो जैसे मिठाई वाले स्टैक लगाते हैं एक के पीछे एक करके, ठीक है ना। तो ऐसे ही आपको क्या करना है, काजू बर्फी लगाना है, ठीक है ना। इधर भी काजू बर्फी, इधर भी काजू बर्फी, इधर भी काजू बर्फी, है ना। काजू बर्फी ज़्यादा है तो काजू बर्फी की ज़्यादा लाइन्स होंगी। ये बादाम बर्फी, ये बादाम बर्फी, ये बादाम बर्फी, ठीक है ना। अच्छा, वो कह रहा है she wants to stack them in such a way that each stack has the same number. तो सब में सेम नंबर ही होना चाहिए, सबके अंदर ही क्या होनी चाहिए, सबके अंदर ही सेम नंबर ऑफ बर्फीज होनी चाहिए, हर, हर लाइन के, हर स्टैक के अंदर, है ना। तो इन सब में भी उतनी उतनी है। लो मैं आपको एक मिनट लगेगी तो मैं आपको बना के दिखा देता हूँ, ठीक है ना। ठीक है, ये ज़्यादा ज़्यादा रोज़ ले ली मैंने, पंगा ले लिया है। <laughs> चलो कोई बात नहीं, ठीक है, कोई बात नहीं, हम ज़िंदगी में इतना टाइम वेस्ट कर देते हैं, कुछ काम की चीज़ में थोड़ा बहुत चल जाता है तो कोई दिक्कत नहीं। ओके, तो हर स्टैक में सेम बर्फी है भैया। वो कह रहा है and they take up the least area of the tray. अब देखो, अब देखो एक बात सुनो, least area of the tray लेना है तो लीस्ट एरिया कब ले पाएँगे, जब हम किसी भी एक स्टैक में, किसी भी एक स्टैक में सब ज्यादा से ज्यादा बर्फी भर पाएँगे। ज्यादा से ज्यादा बर्फी अगर हम भर पाएँगे तो हमको क्या होगा, ये जो लाइंस हैं, ये स्टैक है, ये कम होगा और वो ट्रे का लीस्ट एरिया ही ऑक्यूपाई करेगा, ट्रे का लीस्ट एरिया ही ऑक्यूपाई करेगा। तो हमें एक स्टैक में ज्यादा से ज्यादा, यानी कि we will try to take the highest possible value of N, है ना। तो मान के चलो, अ, अगर ये एन नंबर ऑफ बर्फीज हैं एक स्टैक में, तो हाईएस्ट वैल्यू एन क्या है, हाईएस्ट एन, एन की जो भी वैल्यू हो सकती है, दिस इज हाईएस्ट एन लेना है हमें, ठीक है। ओके, नाउ मान के चलो काजू बर्फी आपकी एक्स नंबर ऑफ स्टैक्स में है और बादाम बर्फी आपकी वाई नंबर ऑफ स्टैक में है, तो क्या मैं 420 को लिख सकता हूं कि भैया X number of stack and N into N, क्योंकि एक स्टैक में एन नंबर ऑफ बर्फीज है और ये एन क्या होना है, हाईएस्ट नंबर होना है एन, ठीक है, एन की हाईएस्ट पॉसिबल वैल्यू ऑफ लेनी है हमें, ठीक है ना। अच्छा, बादाम बर्फी की अगर मैं बात करूं तो वाई नंबर ऑफ स्टैक्स हैं और एक स्टैक में एन बर्फीज हैं, क्योंकि एक स्टैक में एन बर्फीज हैं क्योंकि, तो इसका मतलब क्या है, तो y इंटू एन। नाउ अब ध्यान से देखो हमें निकालना क्या है, हमें एन की वैल्यू निकालनी है, ठीक है ना। What is the number of that can be placed in each stack for this purpose, यानी कि एक स्टैक में टोटल नंबर ऑफ बर्फी कितनी रखना है, हमें उसकी वैल्यू निकालनी है, ठीक है ना। अब बहुत ध्यान से देखेंगे, बेसिकली अगर आप बहुत ध्यान से देखो तो 420 के दो फैक्टर्स हैं, 130 के भी दो फैक्टर्स हैं, है ना। ये काजू और बर्फी, ये काजू और बादाम निक-, दिखा रहा हूं मैं के और बी से, है ना, कभी आप कंफ्यूज हो जाओ, ठीक है ना। अब आप ऐसे देखो 420 के दो फैक्टर्स हैं और 130 के भी दो फैक्टर्स हैं, इनमें कॉमन क्या है, एन है, तो यानी कि एन क्या है आपका कॉमन फैक्टर है, है ना, कॉमन फैक्टर है।
ठीक है, ओके। अच्छा, N, N is the common factor between, है ना, कॉमन फैक्टर ऑफ 420 एंड ऑफ 420 एंड 130, ठीक है ना, कॉमन फैक्टर ऑफ 420 एंड 130। अच्छा, एन मैं क्या चाहता हूं कि भैया एक स्टैक में ज्यादा से ज्यादा बर्फी रख सकूं मैं, ठीक है ना, to occupy the least area of the tray, यानी कि ये जो कॉमन फैक्टर है इसकी हाईएस्ट वैल्यू निकालनी है ना, मेरे को highest, highest value of N निकालनी है, हाईएस्ट एन निकालना है, यानी कि highest common factor of 420 and 130 निकालनी है। तो यहां से हमें पता चला कि बेसिकली हमको निकालना क्या है, H C F of 420 and 130। अब इसको यूक्लिड्स डिवीजन, आ, लगा के बड़े आराम से कर सकते हैं हम लोग। कैसे, देखो जी बहुत ध्यान से देखेंगे, अगर इसका एच सी एफ निकालना है तो 130 से 420 को डिवाइड करेंगे सबसे पहले, इट इज 390, ये कितना बट गया भैया, बारह में से नौ गया तीन, और बल्कि 30, है ना, तेरह तीन उनतालीस तीस, है ना। So basically what we can write, we can write कि भाई, अ, 420 is equals to one twenty, one thirty into three plus thirty. Now new dividend new divisor, so 30 से जब हम डिवाइड करेंगे, आ, तो कितना हो जाएगा ये 120, यानी कि 10 आ गया, यानी कि 130 is equals to 30 into 4 plus 10। अभी भी रिमाइंडर 0 नहीं आया, एक बार और रिपीट करेंगे, एक बार और रिपीट करेंगे बेटा। सो, अब क्या होगा, नया डिविडेंड नया डिवाइजर क्या है, नया डिविडेंड ये, नया डिवाइजर ये, सो 10 और 30, सो 10 थ्री जा 30, रिमाइंडर 0, सो यानी कि 30 इज इक्वल टू 10 इंटू 3 प्लस 0। अब क्या ऑब्जर्व कर रहे हो आप, अब आप ये ऑब्जर्व कर रहे हो कि भाई देखो 30 और 10 के बीच में जो एच सी एफ है वो 10 ही है, है ना भाई, 30 और 10 के बीच में जो एच सी एफ है वो 10 ही है, तो H C F of 30 and 10, ठीक है ना, इज 10 ओनली, 10 ओनली। और यही एच सी एफ किसके किसके बीच में भी होगा, इज, uh, 130 और 30 के बीच में भी, और यही एच सी एफ किसके किसके बीच में भी होगा, 420 एंड 130 के बीच में। सो अल्टीमेटली हमको क्या चाहिए था, 420 और 130 का LCM. So H C F of, H C F of 420 and 130 कितना हो जाएगा, इट इज 10, ठीक है। Hence, hence, hence n equals to 10 tells us number of barfis in a stack to have least, to occupy least area of tray, occupy least area of tray.
ठीक है, तो दिस इज, हमने टाइम लगाया बट हमने चीजों को समझा, अदरवाइज तो सबसे आसान काम था ना 420 और 130 का एचसीएफ निकालना, वो तो मैं शुरू में बता देता। चलो जी स्टूडेंट्स, तो ऐसे ही फील करके पूरा क्लास टेंथ का मैथमेटिक्स पढ़ते रहेंगे, ठीक है ना, मजे लेते रहेंगे। तो मिलते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट वीडियो में, एक्सरसाइज 1.1 के क्वेश्चंस को वहां पे सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो इस पर्टिकुलर लेक्चर के आपको जो नोट्स हैं वो डिस्क्रिप्शन में आपका, आपको हमारा, अ, scoreplus ऐप मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, है ना। तो उन सब चीज़ों को आप ज्वाइन कर लें, ऐप को डाउनलोड कर लें, टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। तो क्या होता है ना, इंस्टेंट अपडेट्स मिल जाती हैं। ये जितना भी यूट्यूब पे हम पढ़ाते हैं उसका स्टडी मटेरियल आपको मिल जाएगा, है ना। तो इसका लेक्चर का जो नोट्स हैं वो आप कहाँ से डाउनलोड करेंगे, scoreplus ऐप से, ठीक है जी। तो नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे students, but before that students please pause the video, note it down. Okay students, bye bye, love you all, है ना, see you in the next video.